हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आज दिन है 20 अक्टूबर, यानी Karwachout का दिन है आज। आज Karwachout है। आप सभी को, मेरी सभी बहनों को Karwachout की ढेर सारी शुभकामनाएं। आ, लेकिन बड़े दुख के साथ मुझे ये बताना पड़ रहा है कि इस साल मैंने Karwachout का व्रत नहीं रखा है। मैं रखूँगी नहीं रखूँगी, बहुत दिनों से ये दुविधा चल रही थी और मतलब बहुत लोग कह रहे थे कि नहीं रखना चाहिए, मतलब नहीं रखो। फिर मैंने शाम को कल ना डिसाइड किया कि चाहे कुछ भी हो मैं Karwachout का व्रत रखूँगी। ये सोच के मैंने एक हाथ में मेहंदी भी लगा ली थी। तैयारियाँ बहुत कुछ मैंने की थी, फिर नहीं भी की थी। अचानक से मैंने शाम को थोड़ा बहुत जो मतलब मेन जो बेसिक तैयारियाँ वो मैंने कर ली। साड़ी में कुछ तैयारियाँ भी नहीं हुई थी, लेकिन फिर भी मैंने कहा कि जैसी है मेरी साड़ी मैं बिना फॉल बिना ब्लाउज़ के किसी और ब्लाउज़ के साथ पहन के मैं Karwachout कर लूँगी। लेकिन ये मेहंदी अभी मैंने हाथ में, एक हाथ में लगा के ऐसे बैठी हुई थी, तो बस अभी सूखने का इंतज़ार कर रही थी, तो एक फ़ोन कॉल आया ऐसा कि बड़ा मन दुखित हो गया। और मैंने कहा, मुझसे मैंने मतलब कहा गया कि मैं Karwachout नहीं कर पाऊँगी। मेरे मुंह से बोली भी नहीं निकल रही है। क्या दुख होता है ना ऐसा कि क्या ही बताएं। तो फिर ये अधूरा रह गया, इस हाथ में मैंने नहीं लगाया। बहुत रोई, बहुत ज़्यादा रोई। रीज़न क्या है आप लोग तो जानते हो, एक महीने से ही ये मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब चल रही है। बीच में मैं थोड़ा ठीक भी हुई थी, तो फिर वापस से कुछ हेल्थ इश्यूज़ मुझे होने लगे, तो मैं वापस से डॉक्टर के पास गई। पाँच दिनों से लगातार मैं डॉक्टर के पास चक्कर काट रही हूँ। फिर कल एक बहुत सारे तीन दिनों से मैं लगातार ब्लड भी दे रही हूँ, तरह तरह के ब्लड टेस्ट स्कैन्स वगैरह हो रहे हैं। तो कल एक ऐसा रिपोर्ट आया, उसमें पाया गया कि मेरे प्लेटलेट्स काउंट घट के वापस से चालीस हज़ार आ गए हैं। इसलिए सुशील जी ने एकदम कहा कि नहीं, व्रत व्रत मत करो। तो ठीक है भाई, नहीं करूँगी, नहीं कर रही हूँ मैं व्रत। चालीस हज़ार प्लेटलेट्स काउंट बहुत ही खतरा ख़तरनाक कहते हैं ऐसे। तो वापस से मैं आज भी गई थी, फिर से वापस से ब्लड टेस्ट हुए हैं, ये देखिए आज भी देकर आई हूँ। बाइक से उतना दूर लेकर जाते हैं, फिर लेकर आते हैं, बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है। बाइक से भी आई हूँ ना तो मेरे बाल भी थोड़े अजीब से हो गए हैं हवा की वजह से। तो और फ़िलहाल मेरे घर के ना जो ये मेंटल पीस होती है एकदम ख़त्म हो गया है, वो शांति नहीं मिल रही है मन में। ऐसा होगा तो किसके घर में शांति रहेगी? पैसे खर्च हो रहे हैं वो तो है ही, मेंटल पीस भी एकदम ख़त्म हो गया, एकदम बेचैनी से अंदर हो गई है। फिर कल भी कुछ स्कैन और ब्लड टेस्ट अभी मुझे करवाने हैं। और ये सारा जो रिपोर्ट है ना, मैं कल फिर वापस डॉक्टर के पास जाऊंगी, वो बताएंगी तो क्या रहेगा रिपोर्ट, वो सब मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। लेकिन फ़िलहाल मैं बस ये बताने के लिए ये वीडियो मैंने बनाया है कि मैं व्रत नहीं कर पा रही हूँ, तो कोई Karwachout का व्रत व्लॉग तो आएगा नहीं। तो अब तो मन कर रहा है कि यूट्यूब भी छोड़ दूँ। ये चीज़ भी ना स्ट्रॉन्ग लोगों के लिए है, मैं जो फिज़िकली स्ट्रॉन्ग है उनके लिए है, क्योंकि यूट्यूब में बहुत ज़्यादा मेहनत है। तो देखते हैं, वो तो मैं बाद में बताऊंगी आप लोगों को, लेकिन फ़िलहाल यही अपडेट था, मैंने आप लोगों को दिया। फ़िलहाल नेक्स्ट वीडियो में कब मिलती हूँ मुझे खुद को पता नहीं है। कल का रिपोर्ट देखने के बाद डॉक्टर क्या कहती हैं वो भी मुझे नहीं पता। जो भी होगा मैं छोटे छोटे वीडियोस के द्वारा आप लोगों को बताती रहूँगी। फ़िलहाल मेरे लिए हो सके तो प्रे करिएगा, और क्या कह सकती हूँ मैं। बाय। अपना Karwachout एंजॉय करिए, खूब खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। माता रानी हम सबका सुहाग बनाए रखें। इस साल नहीं तो अगले साल मैं Karwachout करूँगी, कोई बात नहीं। Bye bye.